MCD election को लेकर दिल्ली में माहौल गरमाया हुआ है। इसी बीच दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal का एक बड़ा बयान सामने आया है। आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। नमस्कार, मैं हूं दीपांजलि त्रिपाठी और आप देख रहे हैं Nazar Today. दिल्ली नगर निगम चुनाव की रणनीति बनाने के लिए बुधवार को दिल्ली के मुख्यमंत्री व पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal की अध्यक्षता में पार्टी के वरिष्ठ नेता की बैठक हुई। बैठक में उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia, दिल्ली प्रवेश संयोजक गोपाल राय, विधायक और वरिष्ठ नेता शामिल हुए। बैठक में चुनाव की तैयारियां और विभिन्न मुद्दों पर चर्चा भी हुई। बैठक में मुख्यमंत्री ने सभी विधायकों की जिम्मेदारी तय कर दी, साथ ही स्पष्ट रूप से कह दिया कि चुनाव के परिणाम को भविष्य में विधायक के प्रदर्शन के रूप में देखा जाएगा। बैठक की जानकारी देते हुए दिल्ली के उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia ने कहा कि Arvind Kejriwal बृहस्पतिवार को kejriwal की 10 गारंटी लॉन्च करेंगे। उन्होंने कहा कि दिल्ली के लोग मांग रहे हैं कि एमसीडी में अब ऐसी सरकार आनी चाहिए जो भाजपा के भ्रष्टाचार और कूड़े के पहाड़ों को खत्म कर सके और निगम में अच्छी व्यवस्था दे। भाजपा के 15 साल के कार्यकाल में दिल्ली बर्बाद हो गई है। दिल्ली के हर कोने-कोने पर और गली में, हर पार्क में कूड़ा फैला हुआ है। इसके अलावा व्यापारियों और छोटे-छोटे दुकानदारों का शोषण भी हो रहा है। दिल्ली में एक आम आदमी को तब तक अपना मकान नहीं बनाने दिया जाता जब तक पैसे ना मिले। अब एक-एक उम्मीदवार की होगी बारीकी से जांच, आइए जानते हैं विस्तार से। टिकट बंटवारे के संबंध में Manish Sisodia ने कहा कि एक-एक उम्मीदवार का चयन बारीकी से जांच के बाद किया जाएगा। टिकट के लिए काफी लोगों ने आवेदन किया है। टिकट मांगने वाले सभी लोगों का सर्वे चल रहा है। पेशेवर तरीके से दावेदार के बारे में सर्वे कराया जाएगा। सर्वे के बाद ही प्रत्याशियों की अंतिम सूची को फाइनल करेंगे। वहीं सूत्रों की माने तो नए सिरे से हुए परिसीमन के कारण बड़ी संख्या में आम आदमी पार्टी के वर्तमान पूर्व पार्षदों की टिकट कट सकता है। इसके अलावा कई ऐसे पार्षद भी हैं जिनके छवि को देखते हुए टिकट नहीं देने पर विचार किया जा रहा है। ऐसे में उम्मीद है कि आपके वर्तमान 70 से 80 फीसदी पूर्व पार्षदों को टिकट पर कैची चल सकती है। तेज हुआ kejriwal का कूड़ा संवाद अभियान। आम आदमी पार्टी ने कूड़े पर जनसंवाद अभियान तेज कर दिया है। जनसंवाद के माध्यम से पार्टी के पदाधिकारियों लोगों से कूड़े से जुड़ी समस्याओं को सुनेंगे और उनके समाधान पर चर्चा करेंगे। साथ ही लोगों को भाजपा शासित एमसीडी की दिल्ली को कूड़ा कूड़ा करने की मंशा से अवगत कराएंगे। 20 नवंबर तक दिल्ली के सभी 13,682 बूथों पर कूड़े पर जनसंवाद किया जाएगा। अब देखना ये बहुत दिलचस्प होगा कि क्या kejriwal ने जो वादे किए हैं उस पर वह खरे उतर पाते हैं या नहीं, या kejriwal के ये जनसंवाद अभियान जो तेजी से बढ़ रहा है ये इस बार 15 साल का इतिहास तोड़ जाएगा। ऐसे ही तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहें नज़र टुडे पे। नमस्कार।